गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन बच्चों, आज मैं आपको हिंदी व्याकरण में विशेषण का अभ्यास कार्य करवाने जा रही हूँ। तो बच्चों, एक अभ्यास कार्य मैंने आपको आपकी हिंदी वर्कशीट 51 में दिया है और एक अभ्यास कार्य मैं आपको बुक में से आज आपका अभ्यास कार्य जो बुक में दिया गया है उसको हिंदी व्याकरण की जो आपकी पुस्तक है बच्चों, आपकी हिंदी व्याकरण की बुक व्याकरण कुसुम क्लास थर्ड है, इसमें करवाऊंगी। ठीक है, तो आज हम अभ्यास कार्य करेंगे। आपको पिछली दोनों वीडियो में मैंने विशेषण के बारे में समझाया था, तो अब हम उसका अभ्यास कार्य करते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए करते हैं हम अपना। तो पहले हम अपनी हिंदी व्याकरण की बुक में अभ्यास कार्य करेंगे, उसके बाद आपको वर्कशीट में दिया गया अभ्यास कार्य करेंगे। ठीक है बच्चों, तो <coughs> सॉरी बच्चों, चलिए हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में विशेषण तथा विशेष्य छांटिए। तो बच्चों, मैंने आपको विशेषण बताया है, क्या होते हैं विशेषण? जो संज्ञा या सर्वनाम की क्या बताते हैं, विशेषता बताते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, विशेषण। ठीक है, और विशेष्य कौन होते हैं बच्चों? जिनकी विशेषताएं बताई जाती हैं। ठीक है, जिनकी, मान लो आप एक लड़के हो, आपका नाम क्या है, कुछ भी समझ लो आप, आ, आ, आपका नाम सौरभ है। ठीक है, मैंने बोला कि सौरभ अच्छा है। ठीक है, तो आपकी विशेषता हमने क्या बताई, अच्छा। और आप और क्या बोलते हैं, विशेषता किसकी बताई मैंने, आपकी, सौरभ की। ठीक है, तो सौरभ क्या हो गया उस वाक्य में, विशेष, विशेष्य। ठीक है, तो चलिए वाक्य देखते हैं। एक कप चाय दीजिए। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए बच्चों, मैंने आपको बताया एक, एक आ गया, तो एक क्या है बच्चों, हमारा संख्या आ रहा है, तो ये संख्यावाचक विशेषण है। ठीक है, तो हमारा विशेषण कौन सा है बच्चों इसमें, एक। ठीक है बच्चों, ठीक है, तो एक किसके बारे में कहा जा रहा है बच्चों, किसके बारे में कहा गया है एक, कप के बारे में, तो विशेष्य क्या है इसमें, कप। ठीक है, आगे देखिए, पेड़ पर पांच बंदर हैं, तो पेड़ पर पांच बंदर हैं। ठीक है, तो पांच, यहाँ पर देखिए पांच, ये संख्यावाचक विशेषण आ गया है ना। बंदर, पांच कौन है पेड़ पर, बंदर हैं। ठीक है, तो हमारा विशेषण क्या है, पांच ठीक है, और विशेष्य क्या है हमारा? बंदर। ठीक है, आगे देखिए, पतला बालक फिसल कर गिर पड़ा। अब इसमें विशेषण क्या है, इसमें संज्ञा सर्वनाम क्या है बच्चों? बालक है ना, संज्ञा शब्द, संज्ञा बालक में आता है। ठीक है, तो जो संज्ञा सर्वनाम की क्या बताते हैं? विशेषता। तो संज्ञा की विशेषता क्या बता रहा है? पतला बालक कैसा है? पतला है। तो ये कौन सा विशेषण है बच्चों हमारा? गुणवाचक विशेषण। ठीक है, तो ये गुणवाचक विशेषण है, तो इस गुणवाचक विशेषण, तो हमारा इसमें विशेषण कौन सा है बच्चों? पतला। ठीक है, और पतला किसके बारे में कहा गया है? बालक के बारे में। तो विशेष्य क्या है? बालक है। कक्षा में कुछ छात्र हैं। ठीक है, अब कक्षा में कुछ छात्र हैं। अब कुछ हमारा क्या आ गया बच्चों? संख्यावाचक विशेषण। ठीक है, अब संख्यावाचक में ये कौन सा विशेषण है बच्चों हमारा? अनिश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, अनिश्चय संख्यावाचक विशेषण, क्योंकि इसमें हमें छात्र बच्चों हम गिन सकते हैं। ठीक है, गिन सकते हैं, तो हमें छात्रों की संख्या हमें निश्चित नहीं दी है। ठीक है, तो ये क्या है हमारा? अनिश्चयवाचक, अनिश्चय संख्यावाचक विशेषण। तो यहाँ पे आएगा कुछ। ठीक है, कुछ विशेषण है और छात्र क्या है? विशेष्य है। हेमंत ईमानदार लड़का है। ठीक है, अब इसमें फिर विशे-, विशेषण क्या है बच्चों? ईमानदार, ये गुणवाचक विशेषण है। ठीक है, और लड़का क्या है? उसके लड़का की विशेषता बता रहे हैं, तो विशेष्य। तो ये ईमानदार क्या है? विशेषण। ठीक है, और लड़का विशेष्य। ठीक है बच्चों, समझ आ गया आपको? अब चलिए आगे देखते हैं। सही मिलान कीजिए। अब विशेषण और विशेष्य का हमने क्या करना है? सही मिलान करना है। ठीक है, अब हमने मिलान करना है। मोटा, मोटा इसमें से क्या हो सकता है बच्चों? विशेषण के साथ वजन हो सकता है, कपड़े हो सकते हैं, आदमी, कोट, दही की पतंग। तो मोटा कौन होता है हमेशा? आदमी। ठीक है, काला, काला क्या है बच्चों? काला क्या हो सकता है? काला, काला क्या हो सकता है बच्चों? कोट। ठीक है, काला कोट हो सकता है। भारी वजन, भारी हमें वजन हमेशा क्या होता है? भारी होता है ना, भारी वजन। भीगे क्या होते हैं? भीगे कपड़े होते हैं ना, कपड़े, है ना। कटी, कटी हमेशा क्या होता है? पतंग।
खट्टा दही, ठीक है? तो ये इनके गुण हो गए, ये इनके क्या है? विशेष्य हैं, विशेष अब देखिए, निम्नलिखित शब्दों की सहायता से खाली स्थानों में उचित विशेषण शब्द भरिए। तो आपने यहाँ पर उचित विशेषण शब्द भरने हैं, ठीक है? अब देखिए, मोहन लड़का है, आप कुछ भी उसकी विशेषता लिख सकते हैं। हम लिख देते हैं ईमानदार, हम होशियार लिख देते हैं, मोहन होशियार लिख सकते हो आप, ईमानदार लिख सकते हो बच्चों, ठीक है? होशियार लड़का है। बाहर बहुत क्या है, क्या लिख सकते हो बच्चों आप? शोर है, सर्दी है, ठंडी है, ठीक है? बाहर बहुत गर्मी है, ठंडी है, कुछ भी लिख सकते हैं आप, ठीक है? अख्तर ने डैश वस्त्र पहने, कैसे? चमकीले लिख दीजिए, अच्छे लिख दीजिए, लाल लिख दीजिए, कुछ भी लिख सकते हैं आप, ठीक है? नेताजी ने मधुर, सुंदर, अच्छा, ठीक है, भाषण दिया। समझ आ गया बच्चों आपको? ठीक है, तो ये इसका अभ्यास कार्य था। बच्चों इसका रचनात्मक कार्य देखिए, ये भी आप करेंगे। मिठाई, समोसे, नींबू के लिए उचित विशेषण शब्द लिखिए। तो बच्चों मिठाई कैसी होती है? विशेषण शब्द मिठाई कैसे होती है? मीठी, है ना। समोसा कैसा होता है बच्चों? नमकीन। और नींबू कैसा होता है बच्चों? खट्टा। तो ये इनके क्या हो गए? विशेषण शब्द हो गए। समझ आ गया बच्चों आपको? तो ये आपकी बुक का अभ्यास कार्य था जिसे आप बुक में करेंगे। अब आगे देखिए बच्चों, ये आपकी ये आपकी फिफ्टी वन वर्कशीट है, आपने इसको पाँच दिसंबर को जमा करनी है, ठीक है। अब देखिए प्रश्न, पहले अभ्यास कार्य में मैंने आपको प्रश्न दिया है, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। विशेषण किसे कहते हैं और विशेषण के भेदों के नाम लिखिए। तो विशेषण किसे कहते हैं बच्चों, किसे कहते हैं? मैंने आपको बताया था, जो शब्द संज्ञा व सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं उन्हें हम विशेषण कहते हैं, ठीक है। तो इसके कितने भेद होते हैं? इसके चार भेद हैं, गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक और संकेतवाचक, ठीक है बच्चों। तो इसके कितने भेद हैं? गुणवाचक चार भेद होते हैं, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक और संकेतवाचक विशेषण, ठीक है। आगे देखिए, संख्यावाचक विशेषण और परिमाणवाचक विशेषण में अंतर स्पष्ट करेंगे। तो संख्यावाचक और परिमाणवाचक विशेषण में आपने अंतर बताना है। बच्चों मैंने बताया है संख्यावाचक में जो हमको, जिसको हम गिन सकते हैं, जिसकी हमें संख्या बताते हैं जो शब्द, तो जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की संख्या बताते हैं उसे संख्यावाचक विशेषण कहते हैं, ठीक है।
पाँच तितलियाँ, तीन मोर, इसमें हम गिन सकते हैं, ठीक है। तो ये हमें संख्या बता रहे हैं। ये भी आगे दो भागों में बांटे गए हैं, निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित। तो निश्चित में हमें निश्चित संख्या दी जाएगी और अनिश्चित में अनिश्चित संख्या, ठीक है। तो इस संख्यावाचक ये होती है जिसको हम गिन सकते हैं, संख्या बताते हैं। और परिमाण में मैंने बताया था बच्चों आपको, जिसको हम माप तोल के लेते हैं, ठीक है। तो जो शब्द संज्ञा शब्दों की माप तोल का बोध कराते हैं उसे परिमाणवाचक कहते हैं, ठीक है। चार मीटर कपड़ा, आधा दर्जन केले, एक लीटर दूध, कुछ किताबें। तो जो हम माप तोल कर लेते हैं, दूध हम तोल कर लेते हैं, कपड़ा हम माप के लेते हैं बच्चों, ठीक है। तो ये हमारे क्या आते हैं, परिमाणवाचक विशेषण। तो ये इसका अंतर है, ठीक है। अब देखिए बच्चों, फिर से मैंने आपको वही दिया है एक जो अभी हमने बुक में करा है, विशेषण शब्दों को उचित विशेष्य के साथ मिलान कीजिए, ठीक है। तो अब हमने इसको उचित विशेष्य के साथ क्या करना है, इसका मिलान करना है, ठीक है बच्चों। अब देखिए यहाँ पे चार लीटर क्या आएगा बच्चों, लीटर में हम क्या नापते हैं, पानी, तो चार लीटर पानी, ठीक है। ऊंची क्या होती है बच्चों, इमारत, व्यक्ति, पानी, वस्तुएं, मौसम की घास, तो ऊंची इमारत, ठीक है। हरी क्या होती है बच्चों, हरी क्या होती है, घास। अधिक क्या हो गया, अधिक क्या होता है, वस्तुएं, समान, अधिक वस्तुएं, सॉरी अधिक आएगा हमारा वस्तुएं में बच्चों में, व्यक्ति पे लगा दिया, ठीक है, अधिक वस्तुएं, ठीक है। आगे देखिए, स्वस्थ व्यक्ति, स्वस्थ क्या होता है, व्यक्ति होता है ना, ठीक है। सुहाना, सुहाना क्या होता है, हमेशा मौसम, ठीक है बच्चों। तो ये इसका विशेषण के साथ उसके विशेष्य शब्द थे। आप उनको उसके सामने भी लिख सकते हैं, जैसे चार लीटर पानी, ऊंची इमारत, हरी घास, ऐसे सामने भी लिख सकते हैं, ठीक है बच्चों। अब आगे देखिए, निम्नलिखित विशेषण शब्दों को उचित स्थान पर लिखिए। अब आपको यहाँ पर विशेषण शब्द दिए हैं, आपने इनको ढूंढकर इनके आगे लिखना है कि ये कौन-कौन से विशेषण शब्द हैं। जैसे गुणवाचक विशेषण ढूंढ के लिखने हैं, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक और सार्वनिक विशेषण। इसको संकेतवाचक या सार्वनामिक विशेषण भी कहते हैं, ठीक है। अब देखिए गुणवाचक विशेषण, पहले बच्चों हम गुणवाचक विशेषण ढूंढते हैं जहाँ पे हमें गुण बता रहे हैं। तो पहले एक हमारा देख लीजिए कौन सा गुणवाचक विशेषण में कौन सा आ गया, खट्टा। खट्टा गुण होता है ना किसी का, ठीक है। और ढूंढिए भारी, भारी भी गुण हो गया है ना बच्चों, ठीक है। कायर, कायर भी गुण होता है, ठीक है।
मीठा, मीठा भी क्या होता है? गुण होता है। तो ये हो गए हमारे गुणवाचक विशेषण, ठीक है। अब देखिए संख्यावाचक विशेषण में, अब संख्यावाचक विशेषण में मैंने आपको बताया जो संख्या दी जाए, है ना, जिसको हम गिन सकते हैं, जहाँ पर संख्या दी जाती है। अब देखिए पहले कोई नहीं आएगा, खट्टा भारी नहीं, यह भी नहीं, कायर भी नहीं, कुछ लोग, बच्चों लोगों को हम गिन सकते हैं, ठीक है, लोगों को हम गिन संख्या बता सकते हैं, तो कुछ लोग, तो ये हमारा अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण होता है, कुछ लोग, ठीक है। डेढ़ दर्जन इसको माप कर लेते हैं, छः किलो भी माप कर लेते हैं, तीस, तीस भी हम गिन सकते हैं, गिनते हैं। संख्या है सातवां, सातवां भी क्या है बच्चों, हमारी संख्या है, ठीक है, समझ आ गया। अब देखिए परिमाणवाचक, परिमाणवाचक में जिसे हम माप तोल करके लेते हैं, तो पहला क्या आ गया हमारा, डेढ़ दर्जन, ये मापा हुआ है, है ना, ठीक है। उसके बाद क्या है, छः, छः किलो, ये भी हम माप तोल करके लेते हैं, ठीक है बच्चों। छः किलो के बाद क्या आएगा, बस इसमें यहीं तक है, ठीक है, दो ही है परिमाणवाचक। अब देखिए सार और कोई, कोई बच्चों, कोई मतलब कोई नहीं बता रखा, कोई, ठीक है, समझ आ गया। अब आगे देखिए, अब है सार्वनामिक। सार्वनामिक में क्या आएगा बच्चों, यह है, मैंने बोला ना जो किसी की तरफ इशारा करते हैं, यह है ना, उस, इसमें इतना ही है उस, ठीक है, दो हैं हमारे सार्वनामिक विशेषण, ठीक है बच्चों, समझ आ गया आपको। अब देखिए, अब आपने ये नीचे आपको एक चित्र दिया गया है, इसको आपने ध्यानपूर्वक देखना है और इसमें विशेषण शब्दों का प्रयोग करते हुए आपने क्या करना है, इस चित्र का क्या करना है, इस पर एक अनुच्छेद लिखना है, ठीक है बच्चों। तो अब पहले आप देखिए, यह एक चित्र है, आप लिख सकते हैं। पहले हम लिखेंगे चित्र के बारे में। यह एक खेत का सुंदर चित्र है, ठीक है बच्चों, है ना। खेत, अब आप लिखेंगे, देखिए और क्या है इस चित्र में, किसान खेत में काम कर रहा है। किसान कैसा रहे, कैसा कैसा होता है बच्चों किसान, देख सकते हो आप, किसान, किसान बहुत मेहनती है, मेहनती उसका गुण आ गया बच्चों, है ना। पेड़ पर आप लिख सकते हैं, पेड़ पर चिड़िया का सुंदर घोंसला है। ठीक है बच्चों, घोंसले में दो बच्चे हैं। ठीक है, ये देखो ना, एक दो, चिड़िया के दो बच्चे हैं। ठीक है, अब और क्या लिख सकते हो बच्चों? चारों तरफ हरियाली है, हरियाली भी सुंदर हो गया। ठीक है, हरे हरे पेड़ दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, पेड़ ऐसे लिख सकते हैं आप। समझ आ गया बच्चों आपको? तो ये आपने इसके ऊपर एक क्या लिखना है, अनुच्छेद लिखना है। ठीक है, तो आप ये, ये अनुच्छेद लिखेंगे। आगे बच्चों आपको समझ में? ठीक है, तो आप इसे बिल्कुल ध्यानपूर्वक करेंगे और अच्छी राइटिंग में लिखेंगे। धन्यवाद बच्चों।